आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, 78 करोड़ रुपए की Penalty लगी है जी, 78 करोड़ की Penalty लगी है एक PROFESSIONAL के ऊपर। कौन से सेक्शन में लगी है Penalty? सेक्शन 122 1A के अंदर ये Penalty 78 करोड़ की। उस PROFESSIONAL ने 78 करोड़ रुपए अपनी जिंदगी में नहीं कमाए होंगे अभी तक, लेकिन डिपार्टमेंट ने एक सेक्शन में 78 करोड़ की Penalty लगा दी। सर ये सेक्शन 122 1A है क्या? अगर ये सब जानना चाहते हैं तो हमारा GST का लाइव कोर्स शुरू हो रहा है 19 फरवरी से, जिसके अंदर हम ये सारे सेक्शन आपको कराएंगे। पूरा 80 से 100 घंटे का कोर्स होगा, जूम पर होगा, जिसमें आपकी क्वेरीज भी ली जाएगी। तो अगर आपने अभी तक इस कोर्स में एनरोल नहीं करा है तो हमारी टीम से बात करके एनरोल करा ले, क्योंकि लिमिटेड सीट है इस कोर्स के अंदर। तो बात करते हैं कि सेक्शन 122 1A में 78 करोड़ की Penalty कैसे लग गई। तो सेक्शन 122 1A कहता क्या है, उसमें लिखा हुआ है कि अगर आपने कोई भी बेनिफिट रिटेन कर लिया, कब फेक बिलिंग का केस हो रहा है, ठीक है ना, बोगस बिलिंग का केस हो रहा है, तो हम आपसे 78 करोड़ की Penalty जो इसमें लिखा है, मतलब कि जितना आपने टैक्स की चोरी करी, आईटीसी पास ऑन करा, हम वो सारा का सारा आपसे वसूल लेंगे। इसमें PROFESSIONAL की क्या गलती हुई होगी? 17-18 का केस है ये, ठीक है, Penalty लगाई है equivalent to ITC fraudulently pass on amounting 78 crore, कि भाई आपने 78 करोड़ का आईटीसी पास ऑन करा। जहां तक मुझे इस केस को समझ आ रहा है कि मुझे इस केस में यह समझ आ रहा है कि एक फर्म होगी यहां पर, ठीक है, मिस्टर एक्स की, मिस्टर एक्स की फर्म ने दूसरी फर्मों को, 50 फर्मों को आईटीसी पास ऑन कर दिया होगा 78 करोड़ का। और ये जो मिस्टर एक्स की जो फर्म होगी, इसने जब अपनी थ्री बी फाइल करी होगी, उसमें आईटीसी क्लेम कर लिया होगा 78 करोड़ का, और इसके टू ए में कुछ भी नहीं आ रहा होगा। मतलब बिना टू ए में आए हुए जीएसटीआर वन में सेल दिखा दी, आईटीसी पास ऑन कर दिया और थ्री बी में टैक्स पे करते हुए दिखा दिया कि 78 करोड़ का, जबकि पीछे कुछ भी आईटीसी नहीं था। तो सर इसमें PROFESSIONAL की कहाँ गलती है, CA की कहाँ गलती है, एडवोकेट की कहाँ गलती है, अकाउंटेंट की कहाँ गलती है? जब इसे पकड़ने गई होगी मिस्टर एक्स को गवर्नमेंट, तो ये तो उड़ गया होगा। अब उन्होंने सोचा किसे पकड़े, 78 करोड़ रुपए किससे ले, तो उन्होंने चेक करा होगा कि इसकी कोई कंपनी है, इसमें कोई ऑडिटर अपॉइंट तो नहीं है, उसे पकड़ लो, या इससे रिलेटेड कोई और कंपनी है, उसमें ये वाला व्यक्ति ऑडिटर तो नहीं है, इसे पकड़ लो। कहीं ना कहीं से नेक्सस क्रिएट कर दिया, कहीं ना कहीं से लिंक दिखा दिया।
कि भैया इस व्यक्ति ने आईटीसी पास ऑन कराने में मदद करी है। अरे भाई सेक्शन 122 1A को ध्यान से तो पढ़ लेते। सेक्शन 122 1A कहता क्या है कि अगर आपने रिटेन कराओ उसका बेनिफिट। अरे इस व्यक्ति का अकाउंट तो चेक कर लेते पहले तुम कि क्या इसके अकाउंट में 78 करोड़ रुपए आए हैं। अगर कोई व्यक्ति GST की रिटर्न फाइल कर रहा है, सिर्फ रिटर्न फाइल करने की वजह से क्या आप उस पर 78 करोड़ की PENALTY लगा दोगे? क्या कोई व्यक्ति अगर सिर्फ ऑडिटर है तो क्या आप ऑडिटर को 78 करोड़ की PENALTY लगा दोगे? यहां पर आप लिख रहे हो कि तुमने गवर्नमेंट का नुकसान करा, ठीक है, फर्म कोई और थी, बिल उसने पास ऑन करे, लेकिन आपने यहाँ पे PROFESSIONAL को पकड़ लिया 122 1A में। मेरा मानना है बिल्कुल गलत है। लेकिन इसमें एक मैसेज भी है। मैसेज ये है कि अगर आप किसी व्यक्ति का काम कर रहे हो और आपको पता लग रहा है कि वो व्यक्ति कुछ उल्टा सीधा कर रहा है, गड़बड़, आपसे GST की रिटर्न भरवा रहा है, ठीक है, आप उसमें ऑडिटर हो, आप उसमें कंसल्टेंट हो, तो आंखें बंद मत करो अपनी, लालच मत करो, क्योंकि अब ये 78 करोड़ का नोटिस आ गया तो इस PROFESSIONAL को रात को नींद नहीं आ रही होगी। ये रात को सोता होगा तो इसे डर लगता होगा कि पता नहीं कोई कभी आ जाए और मुझे उठा के ले जाए, अरेस्ट कर ले। तो अगर आप चाहते हो कि आपकी नींद भी पूरी हो, सुकून से हो, तो भाई अगर आपके पास ऐसे कोई क्लाइंट हो एक आधा और आपको पता लग जाए, जब पता ही नहीं लगेगा तो तब तो कुछ नहीं कर पाओगे, लेकिन अगर आपको पता ऐसा लग जाता है तो मैं कहता हूं भाई उसे हाथ जोड़ के नमस्ते कर दो, ठीक है ना। अरे नहीं सर क्या फर्क पड़ता है, पैसे तो आते ही है, पैसे तो कमा ही लेते हैं। अरे कितने कमाए होंगे, 1 करोड़, 2 करोड़, 3 करोड़, आ गया 78 करोड़। तो भाई इस तरह की प्रैक्टिस में इन्वॉल्व मत हो। पैसा तो KAPIL JAIN भी कमा ले रहा है, थोड़ा कम कमा ले रहा है, लेकिन इज्जत से कमा रहा है। कैसे कमा रहा है? इज्जत से। ऐसा नहीं है कि रात को नींद नहीं आती कि कोई आके उठा के ले जाएगा। तो आप भी अपनी नॉलेज बढ़ाओ ना, आप अपनी नॉलेज बढ़ाओ, नॉलेज से पैसा कमाओ। थोड़ा डिले आएगा, थोड़ा कम आएगा, लेकिन रात को नींद आएगी, आपको 78 करोड़ का नोटिस नहीं आएगा। आप मेरी बात को समझ रहे हो? चाहे ये नोटिस गलत है, लेकिन आ तो गया, टेंशन तो हो गई। आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं या नहीं? तो भाई जो भी PROFESSIONAL इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि अगर आपको लगता है कि कोई क्लाइंट ऐसा है, उसे हाथ जोड़ के नमस्ते कर दो यार। उसे कहते भाई रिटर्न फिटर्न तो खुद भर, मैं तेरे से कोई कनेक्शन ही नहीं रखूंगा, क्योंकि इसमें डायरेक्टली कनेक्ट नहीं हुआ होगा बंदा, इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं से कनेक्शन क्रिएट करा होगा। आप समझ रहे हो मेरी बात को? अगर मुझे भी पता लग जाए एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट ये कंपनी ऐसा कर रही है तो मैं ऑडिटर थोड़ी बनूंगा, है, लेकिन मैं उसके दोस्त की कंपनी में ऑडिटर हूँ, उसके भाई की कंपनी में ऑडिटर हूँ, तो मुझे ही खींच लोगे तुम? आप समझ रहे हो? तो यहाँ पर कुछ ना कुछ ऐसा हुआ होगा। आप मेरी बात को क्लियर हुए? तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ये वीडियो सिर्फ आपको अवेयर करने के लिए, ये मत समझना कि डराने के लिए। I am just aware, आपको ये अवेयर कर रहा हूँ, ठीक है। और इस बार की मैगजीन आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताना। मैगजीन आप सब लोगों को मिल गई होगी, बजट स्पेशल मैगजीन थी, तो फिर भी अगर मैगजीन आपने अभी तक नहीं ली तो हमारी टीम से बात करके मैगजीन सब्सक्राइब करा सकते हैं और फेस टू फेस बैच जो हमारा ये भी कर सकते हैं जो हमने लाइव करा है। और एक खुशखबरी और है कि CA INTER के लिए भी अब हम GST पढ़ा रहे हैं, इनकम टैक्स पढ़ा रहे हैं। तो अगर कोई व्यक्ति आपकी नज़र में स्टूडेंट है तो आप उन्हें बता सकते हैं। और हाँ, अयोध्या वालों के लिए खुशखबरी है, अब की बार जो हमारा एजुकेशनल टूर है जो मार्च में 25-26 मार्च को, वो अयोध्या में है। तो अगर कोई व्यक्ति ज्वाइन करना चाहता है तो हमें ज्वाइन कर सकता है। और वेबिनार की एनुअल मेंबरशिप आपने ले ही ली होगी, ठीक है, उसमें हम पूरे साल वेबिनार कर रहे हैं। इस संडे भी वेबिनार है, नेक्स्ट संडे भी है, पूरे साल में 50 वेबिनार कर रहे हैं। तो अगर किसी ने अभी तक उसकी मेंबरशिप नहीं ली तो वो भी ले ले। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.